हेलो बच्चों, today we will learn class nine math chapter two exercise two point one question number three, four and five. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, exercise two point one के question number three, four and five को समझेंगे। तो बच्चे question number three, four and five समझने से पहले ना आप लोग कुछ ना बेसिक पढ़ा दूं मैं। तो बच्चे देखिए ना, सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या है, सबसे पहला कॉन्सेप्ट ये है ना बच्चे कि हम लोग सीखेंगे डिग्री के बारे में। डिग्री क्या होता है, तो डिग्री ना बच्चे देखिए याद रखिए, डिग्री को याद रखिए। डिग्री क्या होता है, the highest power of the variable is known as degree, या फिर the maximum power of a variable is called degree. तो हाईएस्ट पावर जो भी होता है ना वेरिएबल का, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिग्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिग्री बोलते हैं। तो मैं आप लोग को बोलूँ ना कि चलिए इस वाले क्वेश्चन को देखिए, इस वाले एक्सप्रेशन को देखिए ना, या इस वाले पॉलिनोमियल को देखिए, तो बताइए कि इसका डिग्री क्या है। तो बोलोगे सर इसमें वेरिएबल ना सर एक्स है, और इसका मैक्सिमम पावर क्या है सर, यहाँ पर टू है, और यहाँ पर सर क्या सर क्या है वन है, और यहाँ पर क्या है जीरो है। तो मैक्सिमम पावर क्या है, टू है, तो इसलिए इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी बच्चे, टू हो जाएगी। ठीक है, अब बोलोगे, अब मैं पूछूंगा बताओ इसमें इसकी डिग्री क्या है इस वाले पॉलिनोमियल की, तो, तो आप बोलोगे सर इस वाले ना पॉलिनोमियल में ना वेरिएबल x है, और सर इसमें मैक्सिमम पावर सर थ्री दिख रहा है, तो इसकी डिग्री कितनी होगी सर, इसकी डिग्री थ्री हो जाएगी। ठीक है, इस वाले क्वेश्चन में भी बोलोगे मैक्स वेरिएबल y है और मैक्सिमम पावर क्या है थ्री दिख रहा है, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी बच्चे, थ्री हो जाएगी। इस वाले एक्सप्रेशन में, इस वाले एक्सप्रेशन में ना डिग्री क्या है बच्चे, फाइव है। क्यों, क्योंकि यहाँ पर फाइव क्या है, मैक्सिमम पावर है। ठीक है, I think समझ में आया होगा आप लोगों को। अब देखिए, अब देखिए ना, अब मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन देता हूँ और आप बताइएगा ना इसकी डिग्री क्या है। तो क्वेश्चन है बच्चे कुछ इस तरीके से है कि five x square y plus nine x square plus seven y. तो अब ये इस क्वेश्चन में बताइए कि इस क्वेश्चन में डिग्री क्या है। तो आप बोलोगे ना कि सर इस क्वेश्चन में ना सर मैक्सिमम पावर में मेरे को सर टू दिख रहा है, यहाँ पर भी वहाँ यहाँ पर भी टू दिख रहा है, तो इसका सर डिग्री टू हो जाएगा। तो जैसे ही आप टू बोलोगे ये क्या हो जाएगा, आंसर गलत हो जाएगा। बच्चे देखिए ये क्वेश्चन बुक में दिया नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन आप लोग आप लोग से सर लोग पूछेंगे, सर या मैम जो भी आपको पढ़ाते हैं ना स्कूल में, वो पूछेंगे जरूर आप लोग से। तो इसकी मैक्सिमम डिग्री क्या होगी, तो इसका मैक्सिमम डिग्री क्या होगा, तो आप बोलोगे ना सर यहाँ पर देखिए सर पावर टू है और सर यहाँ पर पावर वन है, तो टू प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पर two plus one that is यहाँ थ्री हो जाएगा। तो इस वाले एक्सप्रेशन की डिग्री क्या हो जाएगी बच्चे, थ्री हो जाएगी। ठीक है, I think आपको समझ में आया होगा जो जो समझाया गया है अभी कि बच्चे इसकी मैक्सिमम डिग्री क्या होगी, थ्री होगी। मतलब कि जब भी दो वेरिएबल साथ साथ रह, रहते हैं ना, तो दोनों को डिग्री को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। टू प्लस वन थ्री और यहाँ पर टू है, तो डिग्री क्या है बच्चे इसकी थ्री है। अगर ये अलग अलग रहते तो ऐड नहीं करते, ये दोनों मल्टीप्लाई में इसलिए ऐड कर रहे हैं। ठीक है, I think मैं आप लोगों को समझा पाया हूँ कि क्या है इसका मतलब। अब अब देखिए यहाँ पर देखिए ना, थोड़ा कुछ और बता दूं बेसिक। देखिए ये क्या है बच्चे, इसमें पूरा जो है ना बच्चे, यहाँ देखिए पूरा है ना बच्चे जो है इसमें ना पूरा एक्स का टर्म है। किसका टर्म है, एक्स का टर्म है, एक्स का टर्म है, इसलिए इसको पी एक्स लिखा गया है। आप यहाँ पर क्यू एक्स भी लिख सकते हैं, जेड एक्स भी लिख सकते हैं, डब्ल्यू एक्स भी लिख सकते हैं, एस एक्स भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। लेकिन लेकिन इसके पूरे में क्या है बच्चे, एक्स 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 है, इसलिए यहाँ पर एक्स लिखोगे। इसके पूरे में एक्स है इसलिए यहाँ पर क्यू एक्स लिखा गया है। इसके पूरे में वाई है इसलिए इसको अंदर में वाई लिखा गया है। बाहर का ये जो पी क्यू आर है इसको कुछ भी ले सकते हो, लेकिन अंदर में अगर वाई है तो इसको तो वाई लोगे। देखिए यहाँ पर यू है तो इसको क्या लेंगे बच्चे, यू, एस यू या टी यू या एक्स यू, कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। I think समझ में आ गया होगा। अब आगे देखिए, आगे क्या बोला जा रहा है कि कोई भी पॉलिनोमियल होता है ना, can have any number of terms. अब मैं आप लोग को बोलता ना लास्ट वीडियो में कि आप लोग को मैं बताऊंगा टर्म्स के बारे में कि टर्म्स क्या होते हैं। तो देखिए बच्चे यहीं पर बता रहा हूँ ना, इसी क्वेश्चन बता रहा हूँ कि देखिए इसमें ना प्लस या माइनस साइन से जितने अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन अलग अलग किए हुए रहते हैं ना उनको टर्म्स बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर प्लस और माइनस, एक प्लस है और एक माइनस है, तो एक ये टर्म हो गया, एक ये टर्म हो गया और एक ये टर्म हो गया, तो यहाँ पर वन टू थ्री टर्म हो गए। तो प्लस या माइनस, एक प्लस था एक माइनस था, तो टो, टो, टोटल तीन टर्म होंगे। यहाँ पर केवल एक माइनस है तो दो टर्म होंगे। यहाँ पर वन और वन, यहाँ पर दो प्लस है तो तीन टर्म होंगे, मतलब कि एक एक्स्ट्रा जि, जितने प्लस या माइनस होंगे उनमें प्लस वन कर दो तो ये हो जाएगा बच्चे आपका टर्म्स हो जाएगा, ठीक है। सर नहीं समझ में आया तो फिर समझा रहा हूँ ना। देखिए जितने प्लस या माइनस है उनको काउंट करो। देखो पहला मेथड क्या है, पहला पहला मेथड है कि जितने प्लस या माइनस है उनको काउंट करो और उसमें एक ऐड कर दो तो उतने नंबर ऑफ टर्म्स हो जाएंगे। तो मैं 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 बोलूँगा कि इस एक्सप्रेशन में कितने टर्म्स है, तो आप बोलोगे सर वन टू, सर दो साइन है यहाँ पर, तो उसमें से एक प्लस कर दो तो दो और एक तीन, तो इसमें तीन टर्म है। देखिए ये एक टर्म है, ये एक टर्म है और ये एक टर्म है, ठीक है, तो तीन टर्म है। इसमें देखिए इसमें कितने टर्म है, तो बोलोगे सर यहाँ पर sir plus minus one two three, sir three plus और माइनस का साइन है तो यहाँ पर फोर टर्म होंगे, एक प्लस कर दो तो देखिए वन टू थ्री फोर, समझ में आ गया। तो बच्चे ये है बच्चे टर्म्स, ठीक है ना, समझ में आ गया। अब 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 अगर किसी में केवल एक टर्म रहते हैं, केवल एक टर्म रहते हैं, जैसे कि देखिए ना यहाँ पर क्या है बच्चे, जब यहाँ देखिए ना, जब क्या होते हैं, जब किसी एक्सप्रेशन में केवल एक ही टर्म होते हैं, देखिए कॉमा कर दिया है मतलब कि ये अलग क्वेश्चन है, तो यहाँ पर केवल एक ही टर्म है, तो इस टर्म को हम बोलते हैं मोनोमियल। क्या बोलते हैं, मोनोमियल। मोनो मतलब होता है वन, मोनो मीन्स वन होता है, मोनो मीन्स वन होता है, मतलब कि ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें केवल और केवल वन टर्म होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चे, उसको हम लोग बोलते हैं मोनोमियल। क्या बोलते हैं उसको हम लोग बोलते हैं मोनोमियल बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या है बच्चे, मोनोमियल है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर वन टू, यहाँ पर टू टर्म है, तो तो टू टर्म वाला वाले को हम लोग बोलते हैं बाइनोमियल। तो बोलोगे कि polynomial having only two terms, ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें टू टर्म्स होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं binomial. Bi, B I bi, bi मतलब होता है टू और नोमियल मतलब होता है टर्म्स, तो तो जिसमें दो टर्म्स हो उसको हम लोग बोलते हैं बाइनोमियल। और कोई ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें तीन टर्म्स होते हैं, तीन टर्म, जैसे कि यहाँ देखिए ना, इस वाले में देखिए यहाँ वन टू थ्री, थ्री टर्म्स है। यहाँ देखिए one two three, three terms है, तो थ्री वाले को हम लोग बोलते हैं ट्राई, ट्राई मतलब होता है थ्री। तो कोई ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें क्या होते हैं थ्री टर्म्स होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं ट्राइनोमियल। मतलब कि मोनोमियल मतलब वन टर्म, बाइनोमियल मतलब टू टर्म और ट्राइनोमियल मतलब थ्री टर्म्स। ठीक है, समझ में आ गया होगा इतना। तो देखिए जैसे मैं मैं बोलूँ ना कि बताइए ये कौन सा है, तो ये बोलोगे सर यहाँ पर दो टर्म है, सर ये बाइनोमियल, सर यहाँ भी दो टर्म है बाइनोमियल, दो टर्म है बाइनोमियल, दो टर्म है बाइनोमियल। ठीक है ना, डिग्री में कंफ्यूजन मत होइएगा, ठीक है ना, और डिग्री और इसमें टर्म में कंफ्यूजन मत होइएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि जहाँ डिग्री बोलना है वहाँ टर्म्स बोलते रहो, जहाँ टर्म्स बोलना है वहाँ डिग्री बोलते रहो। डिग्री मतलब हाईएस्ट पावर को देखेंगे, मैक्सिमम पावर को देखेंगे वेरिएबल का, ठीक है ना, और टर्म्स मतलब देखेंगे कितने उसमें टर्म्स हैं कितने नहीं हैं। तो चलिए, तो अगर इतना समझ में आ गया है ना तो हम लोग क्या कहते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को सॉल्व करते हैं और समझते हैं। देखिए तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, give one example each of the binomial of degree. तो बाइनोमियल का एग्जाम्पल देना है हमें जिसका डिग्री थर्टी फाइव है। तो बाइनोमियल बच्चे, तो देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है बाइनोमियल मतलब कि इसमें दो टर्म होंगे, तो अपने मन से लिख दो binomial six x minus nine, ये क्या है बच्चे बाइनोमियल है, लेकिन इसका डिग्री क्या है बच्चे अभी वन है, लेकिन ये बोल रहा है कि डिग्री क्या लिखना है आपको, डिग्री लिखना है थर्टी फाइव, क्या लिखना है थर्टी फाइव, तो इसका डिग्री थर्टी फाइव लिख दो। आप ये भी लिख सकते हो, या फिर आप लिख सकते हो y to the power thirty five minus x, ठीक है, ये भी बच्चे सही है। या फिर आप बोल सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो यहाँ पर कि y to the power thirty five minus nine, कुछ भी, या प्लस नाइन, कुछ भी, तो इसके ना इनफाइनाइट आंसर हो सकते हैं एटसेट्रा। तो इन सब का बच्चे देखिए क्या है बाइनोमियल है और डिग्री क्या है बच्चे इसका थर्टी फाइव है। तो ये हो गया पहला आंसर। आगे देखिए आगे क्या बोला जा रहा है, तो आगे बोला जा रहा है कि आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, एक मोनोमियल लिखना है जिसका डिग्री क्या है बच्चे हंड्रेड है, डिग्री क्या है हंड्रेड है। तो मोनोमियल, मोनोमियल मतलब होता है इसका एक टर्म हो, तो एक टर्म हो सपोज करो एक्स लिख दिए और डिग्री क्या है बच्चे इसका हंड्रेड ये कर दिए, या फिर आप बोल दिए कि माइनस एक्स इसका डिग्री हंड्रेड है, या फिर आप बोल दिए minus five y to the power hundred, या फिर आप बोल दिए nine x to the power hundred. बच्चे तो इसमें देखो केवल एक टर्म है, केवल एक टर्म है, केवल एक टर्म है, केवल एक टर्म है, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो बच्चे ये क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं question number fourth. Question number four क्या बोला जा रहा है, तो बच्चे क्वेश्चन नंबर फोर है write the degree of the following polynomial, degree लिखना है। तो बच्चे डिग्री का ना आपको नहीं पर आंसर लिख दे रहा हूं मैं। तो देखिए बच्चे डिग्री है ना, तो बोलोगे ना सर डिग्री आपने बताया था कि वेरिएबल का हम लोग मैक्सिमम पावर को देखते हैं, तो बोलोगे सर वेरिएबल सर यहाँ पर एक्स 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 ही है, तो सर यहाँ पर डिग्री सर पावर थ्री है, यहाँ टू है, यहाँ वन है, तो सर मैक्सिमम पावर क्या है, तो मैक्सिमम पावर बच्चे थ्री है, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी थ्री। बोलोगे सर इस वाले में सर वेरिएबल वाई है, सर मैक्सिमम पावर टू दिख रहा है, तो सर इसकी डिग्री टू हो जाएगी। आप लिखोगे ना the highest power of variable is three, therefore degree is three, ऐसा करके स्टेटमेंट बना करके लिखोगे। यहाँ पर बोलोगे सर वेरिएबल यहाँ पर ना टी दिख रहा है और टी का पावर कुछ नहीं लिखा है, मतलब सर इसकी डिग्री क्या है, वन है, कुछ नहीं लिखा मतलब कि वन है डिग्री। अब बोलोगे सर ये क्या सर, सर इसमें तो वेरिएबल लिखा ही नहीं है। बच्चे इसको हम बोलते हैं कांस्टेंट पॉलिनोमियल। क्या बोलते हैं, कांस्टेंट पॉलिनोमियल। और याद रखिए कांस्टेंट पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होती है बच्चे, ये देखिए यहाँ पर the degree of a non zero constant polynomial. Non zero मतलब होता है बच्चे जि, जिस जो नॉन जीरो है, मतलब कि जो जीरो नहीं है, जो जीरो नहीं है मतलब कि one two three four five six hundred five hundred six thousand nine hundred eighty seven कुछ भी। तो कोई ऐसा जैसे कि यहाँ पर जैसे मैंने मैं, मैं बोल दिया ना कि six nine minus eighty seven hundred five thousand seven hundred eighty six, बच्चे इन सभी ये भी क्या है बच्चे पॉलिनोमियल है, ये सब क्या है पॉलिनोमियल है। इन सबको भी मैं भी मैं क्या बोलूँगा पॉलिनोमियल बोलूँगा, लेकिन इनका एक स्पेशल नाम होता है, उसको मैं बोलूँगा कांस्टेंट पॉलिनोमियल। ये क्या है बच्चे, ये है कांस्टेंट पॉलिनोमियल। क्या है ये, कांस्टेंट पॉलिनोमियल है। और कांस्टेंट पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होती है बच्चे, जीरो होती है। क्या होती है डिग्री, जीरो होती है। सर वो कैसे, वो बताइए। तो देखिए यहाँ पर थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ, three x to the power zero लिख सकता हूँ। सर ये कैसे सर, तो बच्चे देखो ना थ्री को तो थ्री होता है और x to the power zero का वैल्यू सर वन होता है, तो थ्री इंटू वन थ्री ही तो है। देखिए क्वेश्चन थ्री ही था, तो यहाँ पर देखिए x to the power zero हो गया ना, तो यहाँ पर वेरिएबल x है, इसकी डिग्री क्या दिख रही है आप लोग को, तो, तो डिग्री दिख रही है जीरो, तो इसकी डिग्री क्या होगी बच्चे, जीरो होगी। बस याद रखिए ये कि जो डिग्री होती है नॉन जीरो कांस्टेंट पॉलिनोमियल की, नॉन जीरो मतलब कि कोई नंबर लिखा होगा, उसकी डिग्री क्या होती है बच्चे, जीरो होती है। ठीक है, I think समझ में आया होगा। अब देखिए question number five, question number five क्या है, classify the following as linear, quadratic and cubic polynomial. अब इसको समझिए कि कौन सा लीनियर होता है, कौन सा क्वाड्रेटिक होता है, कौन सा क्यूबिक होता है। बच्चे तो मैं आप लोगों को मैं बता दूं, देखिए बच्चे हम लोग सीखते हैं लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पॉलिनोमियल के बारे में। तो बच्चे देखिए लीनियर, लीनियर मतलब होता है लाइन, लीनियर मतलब क्या होता है बच्चे, लाइन होता है। क्या होता है, लाइन होता है। तो लीनियर पॉलिनोमियल का जो डिग्री होता है ना बच्चे वो कितना होता है, वन होता है। क्या होता है, वन होता है। मतलब कि इसमें जो भी वेरिएबल होगा उसका मैक्सिमम पावर कितना होगा बच्चे, वन होगा। तो यहाँ पर बोला जा रहा है a polynomial of degree one, ऐसा पॉलिनोमियल जिसका डिग्री क्या है, वन है ना, उसको हम लोग बोलते हैं लीनियर पॉलिनोमियल। सर एग्जांपल दीजिए, देखिए इस वाले एक्सप्रेशन को देखिए और बताइए कि इसका डिग्री कितना है। तो आप बोलोगे सर इस एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन में ना सर वेरिएबल x है और वेरिएबल x के पावर के ऊपर कुछ नहीं लिखा है, मतलब सर इसका डिग्री क्या है, वन है। तो ये क्या है बच्चे, इसको बोलेंगे लीनियर पॉलिनोमियल। बोलोगे सर इस एक्सप्रेशन में ना सर वेरिएबल y है और इसका पावर क्या है, वन है, इसलिए सर ये क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल है। बोलोगे सर इस एक्सप्रेशन में में भी सर वेरिएबल क्या t है और t का जो मैक्सिमम पावर है सर वो वन है, तो सर ये क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल है। इस वाले में भी वेरिएबल y है, u है और वेरिएबल u का मैक्सिमम पावर क्या है बच्चे, वन है, तो ये क्या है बच्चे, लीनियर पॉलिनोमियल है। ठीक है, I think समझ में आ गया होगा। अब दूसरा देखते हैं बच्चे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्या देखते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तो आप बोलोगे कि a polynomial of degree two, ऐसा पॉलिनोमियल जिसका डिग्री टू हो ना, उसको हम लोग बोलते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक का ही दूसरा नाम है बच्चे स्क्वायर पॉलिनोमियल। क्या नाम है, स्क्वायर पॉलिनोमियल को, क्योंकि बच्चे जब दो लिखा रहता है ना तो हम लोग उसको स्क्वायर भी पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? स्क्वायर पढ़ते हैं। तो बोलोगे कि चाहे तो ये एक्सप्रेशन हो, चाहे तो ये एक्सप्रेशन हो, चाहे तो ये एक्सप्रेशन हो, या चाहे तो ये एक्सप्रेशन हो, तो इन चारों एक्सप्रेशन में ना बच्चों जो वेरिएबल है ना वो क्या है, एक्स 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 है, और सभी की डिग्री क्या है बच्चे, सभी की डिग्री क्या है, टू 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 है। और जब डिग्री टू है ना तो इस पॉलिनोमियल को हम लोग क्या बोलेंगे बच्चे, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोलेंगे। अब नेक्स्ट क्या है बच्चे, नेक्स्ट है क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो बोलोगे कि a polynomial of degree three is called a cubic polynomial. कोई ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री क्या हो, थ्री हो, तो उसका हम बोलते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो मैं बोलूँगा ना कि चाहे तो ये एक्सप्रेशन ले लो, चाहे तो ये एक्सप्रेशन ले लो, चाहे तो ये एक्सप्रेशन, चाहे तो ये एक्सप्रेशन, चाहे तो ये, चाहे तो ये, तो इन सभी एक्सप्रेशन में ना बच्चे जो वेरिएबल है ना x, इनका मैक्सिमम पावर क्या है बच्चे, थ्री आ रहा है। तो इसके तो इसकी डिग्री क्या होगी बच्चे, थ्री होगी। और इस टाइप के पॉलिनोमियल को हम बोलते हैं बच्चे क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्या बोलते हैं, क्यूबिक पॉलिनोमियल बोलते हैं। और एक चीज़ अब याद रखो, क्या याद रखना है, याद ये रखना है ना कि हम लोग को पहले तो पहले आप लोग को बता दूं मैं, फिर बताता हूँ कॉन्सेप्ट। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव है ना कि classify the following as linear. तो लीनियर मतलब कि जिसका डिग्री वन हो, क्वाड्रेटिक मतलब जिसका डिग्री टू हो, और क्यूबिक मतलब जिसका डिग्री थ्री हो। तो बोलोगे सर इस वाले एक्सप्रेशन में ना सर मैक्सिमम डिग्री ना सर टू दिख रहा है, तो सर ये क्या है बच्चे, ये है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है ना। इस वाले एक्सप्रेशन में मैक्सिमम डिग्री थ्री दिख रहा है, तो ये क्या है बच्चे, क्यूबिक पॉलिनोमियल। इस वाले एक्सप्रेशन में ना बच्चे मैक्सिमम डिग्री टू दिख रहा है, तो ये क्या है बच्चे, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। इस वाले एक्सप्रेशन में ना मैक्सिमम पावर वन दिख रहा है, मतलब डिग्री इसका वन है, तो ये है बच्चे लीनियर पॉलिनोमियल। इस वाले एक्सप्रेशन में भी डिग्री क्या है बच्चे, वन है, तो ये क्या है बच्चे, लीनियर पॉलिनोमियल। इस वाले एक्सप्रेशन में डिग्री टू है, तो ये क्या है बच्चे, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। और इस वाले एक्सप्रेशन में डिग्री क्या है, थ्री है, तो ये क्या है बच्चे, क्यूबिक पॉलिनोमियल, ठीक है। I think समझ में आ गया होगा। अब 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 देखते हैं बच्चे, अब सीखते हैं हम थोड़ा सा जीरो पॉलिनोमियल के बारे में। जीरो पॉलिनोमियल होता क्या है, देखिए नाम में छुपा है जीरो पॉलिनोमियल। तो कोई पॉलिनोमियल जीरो कब होता है, कोई पॉलिनोमियल जीरो कब होता है? तो सपोज करिए कि हमारे पास एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ए एक्स प्लस बी, या फिर कोई एक्सप्रेशन लिखा हुआ है a x square plus b x plus c, या कोई लिखा हुआ है a x cube plus b x square plus c x plus d. ये है बच्चे लीनियर पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म, ये है बच्चे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म, ये है बच्चे क्यूबिक पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है वो आगे जाके आप लोग पढ़ोगे, बस आप इतना समझिए कि अगर मेरे पास तीन पॉलिनोमियल लिखे हुए हैं ना, इन तीनों पॉलिनोमियल में अगर मैं ए और बी का वैल्यू जीरो जीरो रख दूँ, ए और बी का वैल्यू अगर मैं जीरो जीरो रख देता हूँ ना, तो जीरो मल्टीप्लाई एक्स जीरो हो जाएगा, और जीरो प्लस जीरो क्या आएगा बच्चे, इसका आंसर जीरो आएगा। इसमें भी सेम टू सेम जब ए बी और सी का वैल्यू जीरो जीरो रख दूंगा तो क्या आएगा बच्चे, इसका भी आंसर जीरो आएगा, और इसका भी आंसर क्या आएगा बच्चे, जीरो आएगा। तो बच्चे जब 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 क्या हो, पॉलिनोमियल का वैल्यू जीरो होता है, जब पॉलिनोमियल का वैल्यू क्या होता है बच्चे, जीरो होता है ना, तो उसको हम लोग बोलते हैं बच्चे जीरो पॉलिनोमियल। क्या बोलते हैं, जीरो पॉलिनोमियल। कब होता है जीरो, जब हम लोग क्या करते हैं, जो भी यहाँ पर ए बी सी रखे हुए हैं ना, उन सब का वैल्यू क्या करते हैं, जीरो पुट करते हैं तब। तो जब हम लोग क्या करते हैं, सारा सारे कांस्टेंट जब जीरो होता है, सारा कांस्टेंट क्या होता है, जब जीरो होता है ना, तो जो हमें एक्सप्रेशन मिलता है ना, उस उस एक्सप्रेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, जीरो पॉलिनोमियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जीरो पॉलिनोमियल बोलते हैं। समझ में आ गया। और कोई पूछे कि जीरो पॉलिनोमियल का डिग्री क्या होता है, याद ये रखिए ना, जो कांस्टेंट पॉलिनोमियल होता है उसका डिग्री क्या होता है बच्चे, जीरो होता है। कांस्टेंट पॉलिनोमियल का डिग्री जीरो होता है और जीरो पॉलिनोमियल का जीरो पॉलिनोमियल का डिग्री बच्चे not define है। क्या है, not define है। क्यों सर not not define है वो बता दो, तो बता दे रहा हूँ ना। देखिए जीरो लिखा हुआ है तो जीरो को आप ऐसा लिख सकते हो, zero x to the power hundred. बच्चे जीरो मल्टीप्लाई कुछ भी करोगे क्या आएगा, जीरो ही आएगा। या फिर आप बोल सकते हो zero y to the power one zero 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 nine. तो बच्चे देखिए इसका डिग्री कुछ भी लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि ये जीरो है। तो जीरो पॉलिनोमियल का डिग्री not define, कुछ पता नहीं है, not define होता है। और non zero polynomial, non zero constant polynomial का जो यहाँ पर लिखा हुआ है नॉन जीरो कांस्टेंट पॉलिनोमियल, उसका डिग्री क्या होता है बच्चे, जीरो होता है। तो बच्चे यही था, क्या था ये कॉन्सेप्ट था। एक्सरसाइज टू पॉइंट वन क्या होता है बच्चे, यहाँ पर ओवर होता है। आगे वीडियो में ना क्या होगा, आप लोग को एक्सरसाइज टू पॉइंट वन का आप लोग को नोट्स प्रोवाइड होगा, आप लोग उस नोट्स को सेव करके रख सकते हो अपने फर्दर स्टडीज़ के लिए, ठीक है बच्चों। बच्चों आप हमसे कनेक्ट रहने के लिए ना हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा और आपको आज कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है और आपको ये वीडियो पसंद आया है ना, तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.